कल तु मुझे निंद में गालियां क्यों दे रही थी यह तेरा वहम है क्या वहम है यही कि में निंद में थी मतलब तो मुझे हकीकत में घालियां दे रही थे यार तुक कभी मुझे चोड़ेगा तो नहीं अर्थ पागल है क्या मैंने आज तक उससे नहीं छोड़ा जिसके साधी हो गई है तो मैं तुम्हें क्यों छोड़ा इसके में तुम्हें सब्सक्राइब हो जब तुम्हें नोग तुम मेरे जिन्दिगी में चांद बढ़ना पसंद करोगे अरे हाँ यार बिल्कुल बिल्कुल तो जितनी दूर चांद है न उतनी दूर चला जा अगर भी सर्दी लगती तो क्या करती हो तो मैं हीटर के पास जाके बैट जाता हूं अगर खिरी भी सर्दी लगती तो क्या करती हो तो मैं हीटर चालू कर देता हूं अरे यार इतना लेट क्यों किया मैं कब से भीट कर रही हूं यार बॉस ने रोक लिया था क्यों साथ में डीनर कर रहे थे क्या खाये गालिया अच्छा एक बात बता ऐसी कौन ता चीज है जिस तुम्हारे नजरों मेरी क्या किमत है अरे यार तुम मेरे लिए ना करोडो की हो करोडो की रहा तब उन करोडों में से एक लाक रूपय मुझे देदियो ना मुझे दुबै जाना गुमने के लिए अरे यार लेकिन मेरे पास में कैस महीं है कोई बात नहीं है पेटियम कर दिए सुनो हम आपकी लाइफ मेरी क्या कीमत है अरे बावली तुम्हारी तक इमत करोडों में है उन करोडों में से ना दस हजार पर मुझे दे दू उजे शॉपिंग करनी है अगर आपके दहिने हाथ में खुझली हो रही है तो अच्छे से खुझा के काम पे लग जाओ क्योंकि पैसे काम करने से आते हैं खुझाने से नहीं अच्छा हुआ परवु सिरी राम जी बानर से ना लेके गए थे अगर इंसानों को लेके जाते तो सोने की लंका देखके आधे तो रावण के पच में हो जाते अरे सुरेज तुमको पता है चाहिए लोग इस साथ से खाना नहीं खाते हैं क्यों क्योंकि यह हाथ मेरा है ना नमस्कार जिसकी साधी हो गई है वो किसी भी लड़की के साथ ना मनाए वेलंटाइन डे वरना बीबी आपके साथ मनाएगी वेलंठोकाइन डे अब जोगरफी वाले मेडम आपने कहा थां ताजमाहल कहा है लीजिये आज अगराँ आही गया हा और ताजमाहल मैंने बनाया है लो आई तो मैं ताज महल देखने आया था आगरा में बहुत मासूर है ताज महल देखों पहले मैं छोर शार देख लू भाई तेरा बाप यह चोड़कर गया था कि तेरी माँ यार यह बता यह चोड़ा फरोरी को क्या है पहले यह बता तेरे पास गलप्रेंड है या बीबी मेरे पास तो बीबी है तो चोड़ा फरोरी को महा सिवरात्री है